तो फाइनली दोस्तों आप सभी को जिस वीडियो का बेसब्री से इंतजार था, जिस वीडियो के लिए आप सभी बहुत से कमेंट कर रहे थे, तो फाइनली वीडियो आ चुकी है। जहां दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले कक्षा 12वीं के विषय कृषि विज्ञान एवं गणित के मूल तत्व, जिसे आप pcmb के नाम से जानते हो। जहां दोस्तों इस वीडियो में आपको मैं कक्षा 12वीं के विषय कृषि विज्ञान का आपका जो, जैसा कि आप सभी को पता है कि आपका जो अर्धवार्षिक का जो पेपर है वो 2 जनवरी को होने वाला है। और यहाँ पर इस वीडियो में आपका जो अर्धवार्षिक तो ठीक ही है, यहाँ पर आपको वार्षिक के जो क्वेश्चन है वो भी कवर करवाए जाएंगे। तो इस वीडियो में हम बात करने वाले 5 अंक के जो क्वेश्चन है। जहाँ दोस्तों यहाँ पर मैं आपको 5 अंक के जो इंपॉर्टेंट question है वो बताने वाला हूँ, इसलिए वीडियो को ध्यान से लास्ट तक जरूर देखिएगा। यहाँ पर आप देख सकते हो, आपको यहाँ पर मैं आपको क्वेश्चन के साथ साथ आपको उसका जो सॉल्यूशन वो भी बताऊंगा। यहाँ पर आपको प्रश्न बैंक और आपकी जो गाइड उसके माध्यम से आपको यहाँ पर सॉल्यूशन बताया जाएगा। और अगर आपके पास प्रश्न बैंक है तो यहाँ पर आप देख सकते हो, अगर आप अपने प्रश्न बैंक में टिक भी कर सकते हो। अगर आपके पास परीक्षा दें तो वहाँ पर भी आप टिक कर सकते हो, नहीं तो यहाँ पर इसका जो PDF वो किस प्रकार डाउन कर सकते हो उसकी कंप्लीट जानकारी मैं आपको बताऊँगा। आप वीडियो को ध्यान से लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो यहाँ पर मैं आपको फिर से बताता हूँ कि इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं 5 अंक के प्रश्न के बारे में। ये पार्ट 1 वीडियो होने वाली है। इसके बाद आपको पार्ट 2 में 4 अंक के क्वेश्चन बताए जाएंगे, फिर पार्ट 3 में आपको 3 अंक, फिर पार्ट 2 में आपको 2 अंक और पार्ट 1 में आपको ऑब्जेक्टिव के क्वेश्चन कवर करवाए जाएंगे। तो जैसा कि आप सभी जानते हैं कि आपके जो कृषि विज्ञान में आपका जो 19वां क्वेश्चन, यहाँ पर आप ध्यान से देखिएगा, 19वां क्वेश्चन और 20वां क्वेश्चन आपके 5 नंबर के क्वेश्चन होते हैं। 19वां और 20वां क्वेश्चन आपको 5 अंक में पूछा जाएगा। इस प्रकार आपको 5 अंक के टोटल 2 क्वेश्चन मिलेंगे, मिलेंगे मतलब पूछे जाएंगे, जिससे जि-, जिनमें आपके 10 अंक कवर हो गए। तो अगर आप ये वीडियो ध्यान से लास्ट तक देखते हो तो आपके जो 10 अंक है वो पूरी तरह से कवर हो जाएंगे। और अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट करो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन को प्रेस कर लो, क्योंकि यहाँ पर आपको अर्धवार्षिक की वार्षिक की पूरी तैयारी आपका भाई करवाएगा। तो यहाँ पर सबसे पहले अगर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों इस वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा दोस्तों। सबसे पहले आपको जो चैप्टर है वो यहाँ पर आप देख सकते हो, आपका जो मौसम वाला जो चैप्टर है आपका सही चैप्टर 5 है या कौन सा, आप एक बार ध्यान से देख लीजिएगा। तो यहाँ पर मैं आपको क्वेश्चन बताता हूँ, सबसे आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन तैयार करना है, मौसम वो ऋतु में अंतर लिखिए। यहाँ पर जैसे कि अंतर वाले क्वेश्चन अधिकतर 5 नंबर में पूछा ही जाता है। तो यहाँ पर आपको मौसम और ऋतु में अंतर लिखिए, ये 5 नंबर का क्वेश्चन है, आप इसे तैयार जरूर कीजिएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हो मौसम और ऋतु में अंतर, पहला अंतर क्या है, किसी विशेष समय पर वायुमंडल की अवस्था मौसम कहलाती है। यहाँ पर क्या बताया जा रहा है कि किसी विशेष समय पर वायुमंडल की अवस्था मौसम कहलाती है। और बहुत दिनों की मौसम, ऋतु क्या है, बहुत दिनों की मौसम संबंधी घटनाओं के सार को ऋतु कहते हैं। ठीक है, ये प्रतिदिन मतलब जो मौसम है वो प्रतिदिन की घटनाओं पर निर्भर करता है और जो ऋतु है ये पृथ्वी की गति पर निर्भर करती है। ठीक है, बहुत ही सरल अंतर है। यहाँ पर मैंने आपको बहुत ही सरल अंतर, मतलब यहाँ पर मैंने आपको प्रश्न, आपकी जो परीक्षा अध्ययन हो गई, प्रश्न बैंक हो गया, फिर आपका जो गाइड है दिग्दर्शिका मतलब शिवलाल की, उसमें से आपको जो सरल अंतर है वो मैं आपको यहाँ पर बता रहा हूँ। ठीक है, फिर आपका जो तीसरा अंतर क्या लिखना आपको, ये हर समय बदलता रहता है, मौसम हर समय बदलता रहता है, आपने गाना भी सुना होगा। ठीक है, इसके फिर आपका जो ऋतु है इसके अंतर्गत मौसम लंबे समय तक एक समान रहता है। ठीक है, चौथा है इसमें वायुमंडल के भौतिक अवयव द्वारा घटित विभिन्न घटनाएं होती है मौसम में। ठीक है, एक ही ऋतु में कई प्रकार के मौसम हो सकते हैं। ठीक है, और ये पांचवा अंतर आपको लिखना है, ये ऋतु का आंशिक भाग है और ये काफ़ी दिनों के एक से मौसम का यो, योग है। तो यहाँ पर मैं आपको अगर अंतर समझाने लगाऊंगा तो वीडियो की जो लेंथ है वो बहुत ज़्यादा हो जाएगी। तो यहाँ पर मैं आपको क्वेश्चन बताते जा रहा हूँ, यहाँ पर आप नोट कर लीजिए। पहला क्वेश्चन, मौसम ऋतु में अंतर लिखिए, पाँच नंबर में। यहाँ पर बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको ये तैयार करना ही करना है। और पाँच नंबर में अंतर वाले क्वेश्चन पूछे ही जाते हैं। अगर आपको यकीन नहीं है तो आप पिछले साल का जो क्वेश्चन है वो आपके जो क्वेश्चन है वो पेपर है वो उठा के देख लीजिए, इक्कीस का देख लीजिए, बाईस का देख लीजिए या बीस का देख सकते हो, या आपका जो त्रैमासिक का जो अभी पेपर हुआ था वही देख लीजिएगा, फिर आप समझ जाओगे कि जो पाँच नंबर के क्वेश्चन उसमें क्या पूछा जाता है। ठीक है, अब इसके बाद आपको तैयार करना है मौसम और जलवायु में अंतर। जैसे कि मैं आपको बता रहा हूँ कि अंतर वाले क्वेश्चन तैयार करना है। तो अब आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है मौसम और जलवायु में अंतर। तो यहाँ पर अगर आपने मौसम और ऋतु में अंतर याद कर लिया तो फिर मौसम के अंतर तो आपको पता ही है। फिर अब बस आपको जलवायु के अंतर याद करना है, मतलब मौसम और जलवायु। तो मौसम के क्या ये जैसे कि मैं बताया कि मौसम किसे कहते हैं, किसी विशेष समय पर वायुमंडल की अवस्था मौसम कहलाती है। उसी प्रकार जलवायु किसे कहते हैं, किसी स्थान पर वायुमंडल में मौसम के दीर्घकालीन परिवर्तन की अवस्था जलवायु कहलाती है। ठीक है, यहाँ पर आप समझ रहे होगे। तो यहाँ पर आप देख लीजिए मौसम के जो अंतर है वो याद रखना है, जो आपने ऋतु मौसम और ऋतु में अंतर याद किए थे उसी प्रकार यहाँ पर मौसम और जलवायु में अंतर याद करना है। ठीक है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, आपको तैयारी मैं करवाऊंगा, आपको घबराना नहीं है। बस आप डेली यहाँ पर आपको जो वीडियो दी जाएगी ये पार्ट वन वीडियो है, आप ध्यान से देखिएगा, ये पार्ट वन वीडियो है। इसके बाद आपको चार नंबर की पार्ट टू वीडियो दी जाएगी, मैं बता रहा हूँ। फिर आपको तीन, दो और आपके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, इस प्रकार आपको पाँच पार्ट पाँच मतलब पाँच पार्ट में आपकी पूरी तरह से आपका जो पेपर हो कंप्लीट तैयार करवा दिया जाएगा। ठीक है, समझ गए आप। वीडियो को बस शेयर कर दीजिए, लाइक कर दीजिए। ठीक, यहाँ पर आप देखिए आपको फिर एक क्वेश्चन पाँच नंबर में याद करके जाना है, पाले से फसलों को बचाने के कोई पांच उपाय लिखिए। बहुत ही सरल है, पाले से मतलब जो आपके पाले पाले आप समझते होंगे, पाले से फसलों को बचाने के कोई कोई कितने पांच उपाय लिखने। तो यहाँ पर सबसे पहला उपाय क्या है, बहुमूल्य पौधों को पुलाव से ढक देना चाहिए। ठीक है, फिर सिंचाई कर देनी चाहिए। तीसरा, धुआं करके पौधों के आसपास के वायुमंडल को ताप बढ़ा देना चाहिए। चौथा, पहाड़ों पर पौधे ढाल पर लगाना चाहिए। और पांचवा उपाय है, ऐसी फसलें बोनी चाहिए जो पाला अवरोधी हो। ठीक है, यहाँ पर बहुत ही सरल मैं आपको बता रहा हूँ, आप तैयार कर लीजिए इसे। आप पॉइंट में से अगर आपको इसका वर्णन करना चाहते हो तो वर्णन भी कर सकते हो, अगर वर्णन कर देते हो तो अच्छी बात है। यहाँ पर आपको मैंने पाँच पॉइंट बता दिए, अब इसका वर्णन भी कर सकते हो। अगर वर्णन करोगे तो ये पाँच नंबर का क्वेश्चन आप इतना छोटा नहीं लिख सकते हो। ठीक है, फिर यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ गया है। फिर यहाँ पर आपको बताना है कि भारत में वर्षा की विशेषताएं लिखिए। ये क्वेश्चन आपको पूछा ही जाता है, अधिकतर ये क्वेश्चन आता ही है कि भारत में वर्षा की विशेषताएं लिखिए। तो यहाँ पर मैं आपको बता रहा हूँ कि जो भारत की जो पांच विशेषताएं लिखनी है, आपको ज़्यादा नहीं लिखना, आपको पांच विशेषता याद कर लीजिए। तो यहाँ पर पहली विशेषता आपको याद करना है, हमारे देश में वर्षा की मात्रा अनिश्चित होती है। कभी कभी औसत से अधिक वर्षा के कारण बाढ़ तथा कभी कभी इतनी कम वर्षा होती है कि सूखा पड़ जाता है। ठीक है, ये हमारे भारत की वर्षा की विशेषता है कि हमारे देश में कभी कभी तो इतनी ज़्यादा वर्षा हो जाती है कि बाढ़ आ जाती है और कभी कभी इतनी कम हो जाती है कि इसका सूखा आ जाता है, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हो। दूसरी विशेषता है कभी कभी लंबे समय तक पानी ना बरसने के कारण फसलों के लिए सिंचाई करनी पड़ती है, ठीक है। आप समझ गए होंगे कि जैसे अगर जो वर्षा के दिन होते हैं उसमें अगर पानी बहुत दिनों तक मतलब जो वर्षा नहीं होती तो फिर हमको सिंचाई करनी पड़ती है। तीसरा है शीतकालीन वर्षा की अनिश्चितता के कारण कभी कभी उत्तरी भारत में तीन चार मुहाटे हो जाते हैं तथा कभी कभी एक बूंद पानी भी नहीं बरसता। ये भारत की वर्षा की विशेषता है, ठीक है। चौथा है उत्तर भारत के मैदानों में कभी कभी मई जून में भी पानी बरसता है। पांचवा, भारत में वर्षा पूर्व से पश्चिम की ओर घटती है, जैसे असम राज्य के किसी स्थान पर बारह सत्तर सेंटीमीटर मतलब बारह सौ सत्तर सेंटीमीटर तक तथा राजस्थान के जैस जैसलमेर क्षेत्र में औसतन वार्षिक वर्षा दस सेंटीमीटर तक होती है, ठीक है। आप यहाँ पर जो भारत की जो विशेषता है, भारत की वर्षा की जो विशेषता है यहाँ पर मैंने आपको बता दिया, आप यहाँ पर नोट कर सकते हो। फिर से एक बार आप अगर आप इसका स्क्रीनशॉट लेना चाहते हो तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए, नहीं तो इसका जो PDF मैं आपको बताऊंगा, वीडियो को ध्यान से देखिए, ठीक है। अब आपका जो नेक्स्ट चैप्टर है, यहाँ पर आप देख सकते हो आपका जो वाष्प उत्सर्जन, यहाँ पर आपको नेक्स्ट क्वेश्चन तैयार करके जाना है। पाँच नंबर के क्वेश्चन में आपको तैयार करके जाना है, वाष्प उत्सर्जन एवं वाष्पीकरण में कोई पांच अंतर लिखिए। यहाँ पर मैं आपको पाँच नंबर के क्वेश्चन बता रहा हूँ, इसलिए पांच अंतर तो लिखने ही पड़ेंगे और अंतर वाले क्वेश्चन आपको तैयार करना ही है करना है। आपके पास अभी समय है, आप तैयार कर लीजिए। फिर उधर अगर आप पेपर, अभी आपका जो पेपर वो मार्च में होने वाला है तो यहाँ पर तैयार कर सकते हो। और अर्धवार्षिक का पेपर तो आप जब जान, दो जनवरी को आपका अर्धवार्षिक का पेपर है, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख याद कर लीजिए, वाष्प उत्सर्जन एवं वाष्पीकरण में कोई पाँच अंतर लिखिए। तो यहाँ पर आप देख सकते हो वाष्प उत्सर्जन एक जैविक क्रिया है और जो वाष्पीकरण वो एक भौतिक क्रिया है, ठीक है। वाष्पीकरण का उदाहरण अगर आप देख सकते हो, अगर आप गर्म पानी करते हो तो यहाँ पर आप समझ जाओगे। दूसरा, इस क्रिया में विभिन्न दबाव उत्पन्न होते हैं, इस क्रिया में कोई दबाव उत्पन्न नहीं होता। एक तरफ के अंतर याद करोगे तो दूसरे अंतर अपने आप याद हो जाएगी। जैसे यह रक्षित कोशिकाओं द्वारा नियंत्रित रहती है, यह अनियंत्रित रहती है, ठीक है। यह क्रिया केवल जीवित कोशिकाओं में होती है, यह क्रिया खुली सतह से होती है, ठीक है। यह क्रिया नियंत्रित होती है, यह क्रिया अनियंत्रित होती है। बहुत ही अच्छे अंतर है, बहुत ही सरल अंतर है, एक दो बार पढ़ोगे याद हो जाएगा। आपको सिर्फ पढ़ना है, आपको यहाँ पर पूरी सामग्री दी जा रही है, आप उसे केवल पढ़िए। यहाँ पर आपको मैं डेली वीडियो दूंगा, आप केवल पढ़िए और तैयारी कीजिए, ठीक है। यहाँ पर आप समझ जाइए कि आपके लिए मैं कितनी मेहनत कर रहा हूँ, हमारी टीम आप सभी के साथ है, आप तैयारी करते रहिए, ठीक है। और अगर आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आपको यहाँ पर तैयारी मैं करवाने वाला हूँ। फिर आपका जो नेक्स्ट क्वेश्चन आपको तैयार किया जाना है, विसरण और परासरण। परासरण को रसाकर्षण भी कहते हैं, ठीक है, याद करना, रस आकर्षण, ठीक। विसरण और परासरण में क्या अंतर है? कोई पांच अंतर लिखना है, चार को छोड़ो, पांच अंतर लिखना है। विसरण एवं परासरण में कोई पांच अंतर लिखे, तो यहाँ पर अंतर दिया गया, आप यहाँ पर तैयार कर लीजिए, जल्दी इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ठीक है। स्क्रीनशॉट ले लिया, बहुत ही अच्छी बात है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ऑक्सी शोषण तथा अनऑक्सी शोषण में पांच अंतर लिखिए, ठीक है। अब इसे टेंथ में भी आपने पढ़ा ही होगा। ऑक्सी शोषण तथा अनॉक्सी शोषण में पांच अंतर याद करना है। ऑक्सी शोषण ऑक्सीजन की उपस्थिति में होती है, याद रखिएगा। ऑक्सी शोषण ये अधिकतर ऑब्जेक्टिव है, लेकिन इसमें से ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन तो पूछा नहीं जा रहा, आपका केवल पाँच नंबर का क्वेश्चन पूछा जा रहा है। तो यहाँ पर आप तैयार कीजिए, ये क्रिया ऑक्सीजन की उपस्थिति में होती है। कौन सी क्रिया? ऑक्सी शोषण। और अनॉक्सी शोषण ये क्रिया ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में होती है। उपस्थिति अनुपस्थिति, बाकी सभी की वही लिखना है, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए, इस क्रिया में कौन सी क्रिया में? ऑक्सी शोषण में। इस क्रिया में ग्लूकोज के पूर्ण ऑक्सीकरण द्वारा CO2 तथा H2 उत्पन्न होता है और इस क्रिया में ग्लूकोज के अपूर्ण ऑक्सीकरण द्वारा लैक्टिक अम्ल तथा इथिल अल्कोहल उत्पन्न होते हैं, ठीक, याद कर लीजिए। तीसरा है, ग्लूकोज के एक अणु के पूर्ण ऑक्सीजन से 673 किलो कैलोरी ऊर्जा मुक्त होती है, ठीक है। और यहाँ पर बताया जा रहा है एक अणु ग्लूकोज के अपूर्ण ऑक्सीजन से चौवन किलो कैलोरी ऊर्जा मुक्त होती है, ठीक है। ये अधिकतर ऑब्जेक्टिव में पूछा जाता है। ऑक्सी शोषण किस ऑक्सी शोषण ऑक्सीजन की उपस्थिति में होती है, सत्य असत्य? सत्य। अनॉक्सी शोषण ऑक्सीजन की उपस्थिति में होती है, असत्य सत्य असत्य, ये ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में होता है, ठीक है, याद कर लीजिएगा। इसका चौथा अंतर है, इस क्रिया में ग्लूकोज के एक अणु से 38 एटीपी अणुमुक्त होते हैं और इस क्रिया में ग्लूकोज के एक अणु से दो एटीपी अणुमुक्त होते हैं, ठीक है। ये क्रिया उच्च जीवों में होती है और ये निम्न जीवों और मांसपेशियों में होती है, ठीक है। यहाँ पर आपने ऑक्सी और अनॉक्सी में भी अंतर याद कर लिया होगा, ठीक है, स्क्रीनशॉट ले सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका ये देखिए, अगर आपको ये तो मैंने आपको गाइड से बताया है, अगर आप अपने प्रश्न बैंक से याद करना चाहते हो तो प्रश्न बैंक से भी याद कर सकते हो। यहाँ पर आपको मैं दो आंसर बता रहा हूँ, जिसमें आपको जिसमें सरल लग रहा है वैसे याद कर सकते हो, लगभग दोनों सेम ही है, ठीक है। इसमें वाला ये अंतर नहीं था, इसमें भोज्य पदार्थों का पूर्ण रूप से ऑक्सीकरण होता है, इसमें भोज्य पदार्थों का अपूर्ण ऑक्सीकरण होता है, ठीक है। बाकी तो वो सेम है, ठीक है, तैयार कर लीजिएगा। तो अब बात आती है सर हम इसका जो PDF है वो किस प्रकार डाउनलोड कर सकते हो। आप बता रहे हो कि मैं इसका जो PDF डाउनलोड करना बताऊंगा, तो यहाँ पर मैं आपको बता रहा हूँ इसका जो PDF है आपको आराम से डाउनलोड कर सकते हो, आपको कुछ नहीं करना है। PDF डाउनलोड करने के लिए सबसे पहले आपको पीडीएफ डाउनलोड करने का बताने से पहले आपको मैं बता रहा हूँ, अगर अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं, वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो इसका जो PDF आपको Telegram Channel पर मिलेगा और Telegram Channel की जो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। जहाँ दोस्तों Telegram Channel Rupesh Hap Classes को आपको ज्वाइन कर लेना और Telegram Channel की जो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, या आप टेलीग्राम पर जाकर सर्च कर सकते हो Rupesh Hap Classes, तो वहाँ पर आपको Telegram Channel की जो हमारा जो Telegram Channel वो मिल जाएगा, आप उसे ज्वाइन कर लीजिएगा। और इसका जो PDF वहाँ पर आपको मैंने दे दिया, आप वहाँ पर जाकर डाउनलोड कर सकते हो। और इसके अलावा अगर आपको कोई डाउट या question है तो आप यहाँ पर कमेंट कर सकते हो, नहीं तो हम Instagram पर जाकर पर्सनल डीएम भी कर सकते हो। आपको Instagram पर जाकर सर्च करना है, नहीं तो Instagram की जो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। और अगर आप Instagram पर जाते हो तो फॉलो जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि वहाँ पर आपको जो इंपॉर्टेंट जानकारी वो स्टोरी के माध्यम से दी जाती है, जिसकी वीडियो नहीं बनाई जाती तो आपको स्टोरी के माध्यम से छोटी जानकारी दी जाती है और वहाँ पर क्यूज भी कराई जाती है, जिससे आपकी जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है वो कवर हो जाते हैं। तो Rupesh Hap Classes चैनल को फॉलो जरूर कीजिएगा दोस्तों, और Telegram Channel को ज्वाइन जरूर कीजिएगा, जिससे आप PDF डाउनलोड करना सकते हो, लेकिन सबसे मेन बात, अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, अपने दोस्तों की वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा। तो अभी के लिए इतना ही, हम मिलते हैं पार्ट टू में। पार्ट टू में आपको चार नंबर के क्वेश्चन बताऊंगा, पाँच नंबर के क्वेश्चन को तैयार कर लीजिए कल तक, फिर आपको पार्ट टू में आपको चार नंबर के क्वेश्चन बताऊंगा। तो अभी के लिए इतना ही, मिलते वीडियो में बहुत जल्द। जय हिंद।